हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज से हम लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होने वाली समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी व अपर निजी सचिव यानी आर ओ ए आर ओ व ए पी एस वैकेंसी की तैयारी का test series के जरिए अध्ययन व अपनी जानकारी को और मजबूत करेंगे। तो दोस्तों, हम लोग इस test series को लगाने से पहले इस वैकेंसी के बारे में थोड़ा बेसिक बात करेंगे। दोस्तों, हम लोग जानते ही हैं कि प्रत्येक वर्ष उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी व अपर निजी सचिव के वैकेंसी का नोटिफिकेशन निकाला जाता है, जिसमें सिलेक्ट होने वाले कैंडिडेट उत्तर प्रदेश सचिवालय व उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में कार्यरत होते हैं। इसके प्रीवियस ईयर के बारे में बात करें दोस्तों, तो हम लोग जानते हैं कि 2021 में टोटल समीक्षा अधिकारी व समीक्षा सहायक समीक्षा अधिकारी के तीन सौ सैंतीस पोस्ट का नोटिफिकेशन निकाला गया था, जिसमें 228 पोस्ट सामान्य चयन और 109 पोस्ट विशेष चयन के थे। सामान्य चयन के बारे में थोड़ा सा हम लोग बात करेंगे दोस्तों, तो हम लोग जान लेते हैं कि सामान्य चयन के अंतर्गत आरओ में दोस्तों केवल नॉर्मल ग्रेजुएशन मांगा जाता है। आप ध्यान दीजिएगा, आप इसको इस बात को लेकर परेशान रहते हैं। सामान्य चयन के अंतर्गत केवल नॉर्मल ग्रेजुएशन मांगा जाता है आरओ में, जिसमें आपका बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों कुछ विशेष चयन के पोस्ट होते हैं, जैसे कि समीक्षा अधिकारी लेखा, समीक्षा अधिकारी हिंदी, समीक्षा अधिकारी उर्दू। इनके लिए दोस्तों नॉर्मल ग्रेजुएशन के साथ साथ एक साल का कंप्यूटर डिप्लोमा जैसे वो लेवल या इसके समकक्ष कुछ भी हो सकता है। तो इस तरह से दोस्तों आप जब भी इसका वैकेंसी का दोस्तों फॉर्म डालें तो आप जानें कि इसके अंतर्गत सामान्य चयन व विशेष चयन दो तरह के पोस्ट होते हैं। सामान्य चयन जिसके पोस्ट ज़्यादा होते हैं उसे हमें केवल उसमें केवल हमें नॉर्मल ग्रेजुएशन ही देना होता है, और विशेष चयन के अंतर्गत दोस्तों अदर डिप्लोमा मांगे जाते हैं। माइनस मार्किंग जाने दोस्तों तो इसमें वन बाई थ्री यानी तैंतीस परसेंट की माइनस मार्किंग होती है। परीक्षा का चरण देखें तो आरओ का एग्जाम दोस्तों दो चरण में होता है, जिसके अंतर्गत प्री व मेंस शामिल होते हैं। और ये आरओ की परीक्षा में दोस्तों दो चरण के अलावा लास्ट में दोस्तों हिंदी की टाइपिंग कराई जाती है, जो कि 25 शब्द प्रति मिनट मांगा जाता है। तो इस तरह से दोस्तों ये हम लोग इसके नोटिफिकेशन के बारे में क्लियर कर लेते हैं। सिलेबस के बारे में बात करें दोस्तों समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का, तो इसमें प्रीलिम्स में दो पेपर कराए जाते हैं। पहला पेपर जीएस का होता है, दूसरा पेपर हिंदी का होता है। जीएस का पेपर दोस्तों दो घंटे का होता है, इसमें टोटल 140 प्रश्न पूछे जाते हैं और हिंदी का दोस्तों एक घंटे का होता है, जिसमें 60 प्रश्न शामिल होते हैं। जीएस का बात करें दोस्तों तो इसमें हमारे भारत का इतिहास शामिल होता है, भारतीय राज्य व्यवस्था, भारत में विश्व का भूगोल, भारतीय अर्थशास्त्र, करेंट, जनसंख्या एवं पर्यावरण, यूपी स्पेशल रीजनिंग व सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन शामिल होते हैं।
हिंदी में दोस्तों केवल छः सेमेस्टर हैं, यानी छः अध्याय हैं, छः अध्याय से साठ प्रश्न पूछे जाते हैं, जो कि बिल्कुल ईजी है। इसका सिलेक्शन का प्रोसेस दोस्तों पूरा का पूरा दारोमदार प्रीलिम्स जीएस पर टिका हुआ है। आप ज़्यादा से ज़्यादा समय जीएस पे दें, ज़्यादा से ज़्यादा आप test series लगाने का अभ्यास करें, इससे आपकी जानकारी और मजबूत होगी और आपके क्वेश्चन सही हल हो सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग test series को लगाना आरंभ करते हैं। दोस्तों पहले test series का हमारा क्वेश्चन नंबर एक है, भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था से पूछा जा रहा है, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया। यानी पंचायती राज व्यवस्था जो हम लोग पढ़ते चले आए हैं, जानते भी हैं कि पंचायती राज व्यवस्था हमारे देश में, हमारे राज्य में कार्यरत है। इसके तीन हैं दोस्तों, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत। ठीक वहीं से है दोस्तों। तो पूछा जा रहा है भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया, तो तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, तिहत्तरवें संवैधानिक संवैधानिक संशोधन द्वारा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो हमारा है इंडियन ज्योग्राफी से, भारत का भूगोल। पूछा जा रहा है दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, तो ये स्थित है जम्मू और कश्मीर में। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू और कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है, कार्बन शुल्क लागू करने वाला प्रथम देश कौन सा है? कार्बन शुल्क लागू करने वाला प्रथम देश कौन सा है, तो न्यूजीलैंड। कार्बन शुल्क लागू करने वाला प्रथम देश न्यूजीलैंड है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार है, क्वांटम सिद्धांत की नींव, क्वांटम सिद्धांत की नींव दोस्तों ये नींव है की स्थापना किसने की थी? क्वांटम सिद्धांत की नींव की स्थापना किसने की थी, तो ये की थी मैक्स प्लैंक ने, मैक्स प्लैंक ने। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच दोस्तों रोहिंग्या शरणार्थी करंट अफेयर्स से है, आप लोगों ने न्यूज़पेपर में भी पढ़ा होगा, काफ़ी हाईलाइटेड क्वेश्चन दोस्तों, रोहिंग्या शरणार्थी, ठीक वही क्वेश्चन है दोस्तों। रोहिंग्या शरणार्थी का संबंध किस देश से है, तो यह है म्यांमार से। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर छः, देश की पहली ट्रांसजेंडर, देश की पहली ट्रांसजेंडर पुलिस कांस्टेबल नियुक्त की गई। करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है दोस्तों, देश की पहली ट्रांसजेंडर पुलिस कांस्टेबल नियुक्त की गई है, तो वो है गंगा कुमारी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात दोस्तों स्टेटिक जीके का क्वेश्चन है, यूपी स्पेशल से। क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की स्थापना हुई थी, तो ये थी उन्नीस सौ बहत्तर में। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ दोस्तों कूट का क्वेश्चन है। आप इस क्वेश्चन में दोस्तों थोड़ा कॉन्स्टेट हूँ। क्वेश्चन दोस्तों इस तरह के बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होते हैं, अगर आप एक से दो एलिमिनेट कर लेते हैं तो आप सहजतापूर्वक आंसर निकाल सकते हैं।
चलिए हम लोग इसको देखते हैं। सूची एक तथा सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा दिए गए कूटों में से सही विकल्प चुनिए। ये नंबर है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, जिसके आगे संतूर दिया हुआ है। बी नंबर है शिव कुमार, जिसके आगे सहनाई दिया हुआ है। सी नंबर है हरिप्रसाद चौरसिया, जिसके अंतर्गत कत्थक दिया हुआ है। और डी नंबर है दोस्तों बिरजू महाराज, जिसके सामने चार नंबर पे बांसुरी दिया गया। हमें इसको मिलाने हैं दोस्तों। आप क्वेश्चंस के लेवल को देखें, क्वेश्चन इस तरह के दोस्तों ज़्यादा नहीं पूछे जाते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन आपके बिल्कुल फैक्चुअल ही होते हैं। लेकिन दोस्तों इनका लेवल जो बिल्कुल रेयर होता है, हाईलाइटेड क्वेश्चन बहुत ही कम पूछे जाते हैं, रेयर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप उसको बोरिंग क्वेश्चन कह सकते हैं, जिस पर हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, ठीक वहीं से फैक्चुअल क्वेश्चन उठाए जाते हैं। और दोस्तों आप लोग जानते हैं कि प्रीलिम्स सिलेक्शन में सिलेक्शन पाने का पूरा का पूरा दारोमदार जीएस पर है, इसलिए जीएस के क्वेश्चनों को आप ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके उतना दोस्तों आप प्रैक्टिस करें और अपने लेवल को और मजबूत करें। तो चलिए दोस्तों हम लोग इस क्वेश्चन को लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ को हमारा पूरा क्वेश्चन और विकल्प हमारे सामने है। क्वेश्चन नंबर ये हमारा आठ है, तो देखते हैं दोस्तों इसको। नंबर एक है उस्त, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। आप एलिमिनेट करने की कोशिश कीजिए। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां ये क्या थे दोस्तों? तो ये सहनाई बजाते थे। दोस्तों क्या बजाते थे? सहनाई बजाते थे। बार बार आप सुनते आएंगे दोस्तों, उस उस्ताद बिस्मिल्लाह खां ये सहनाई बजाते थे। अब चलिए थोड़ा सा आंसर पे हम लोग चलेंगे, देखेंगे ये का दो किसमें है, ये का दो डी में है दोस्तों। देखिए क्वेश्चन बड़ा था लेकिन ये कि ही विकल्प को पाने से हमारा आंसर निकल के सामने आ गया। दोस्तों इसमें आप जितना हो सके एलिमिनेट करने की कोशिश कीजिए। आप एक ही अगर कोड छांट ले जाते हैं तो आप तुरंत विकल्प को देखिए और देखिए वहाँ वो किस विकल्प में आपको मिल रहा है। इस तरह से दोस्तों आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। तो ये है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, हमारा आंसर निकल आया, लेकिन हम पूरे क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे रिवीजन करेंगे। बी नंबर में शिव कुमार दिया गया है। शिव कुमार दोस्तों अब सीधा हमारा कोड बन ही गया, ये सहनाई हो गया क्योंकि बी का वन था, सी का हमारा फोर है तो हरिप्रसाद चौरसिया सी का फोर बांसुरी बजाते थे। और D number Birju Maharaj, D का थ्री है तो बिरजू महाराज डी में थ्री में आ जाएगा कत्थक। तो इस तरह से हमारा कोड बन गया दोस्तों। अब इसको एक बार फिर से रिवीजन करते हैं। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां ये थे सहनाई, बी नंबर शिव कुमार, शिव कुमार दोस्तों संतूर, सी का दोस्तों फोर है हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी, और डी का दोस्तों बिरजू महाराज, डी का थ्री यानी सहनाई। तो दो एक तीन चार हमारा कोड बना है, दो एक तीन चार हमारे विकल्प नंबर डी में बन रहा है, अतः हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों विकल्प नंबर डी। तो इस तरह से दोस्तों ये क्वेश्चन कोड के बहुत ही आसानी से दोस्तों एलिमिनेशन के द्वारा सॉल्व किए जा सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। नौ नंबर क्वेश्चन बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन है प्रसिद्ध नृत्य मोहिनीअट्टम किस राज्य का है। अब नृत्य से क्वेश्चन भी दोस्तों रिवीजन करें उनको दोस्तों ध्यान दें क्योंकि ऐसे एक या दो क्वेश्चन दोस्तों आपसे जीएस में पूछ ले जाते हैं। तो यहाँ पे मोहिनीअट्टम पूछा जा रहा है, तो मोहिनीअट्टम कहाँ का है? केरल का है। ठीक, इनसे कुछ और जान लीजिए। केरल के बाद तमिलनाडु बगल में स्टेट है दोस्तों, जिसके भरतनाट्यम है। भरतनाट्यम कहाँ का है? वो दोस्तों तमिलनाडु का। भरतनाट्यम तमिलनाडु, मोहिनीअट्टम केरल है। केरल का दोस्तों और भी है, पोंगल भी है, पोंगल के बाद कथकली भी है। और ये इम्पोर्टेंट पूछा जाता है दोस्तों, आंध्र प्रदेश का कौन सा है? कुचिपुड़ी है। अपने उत्तर प्रदेश का देखेंगे दोस्तों तो कथक है। उत्तर प्रदेश का क्या है? कथक है, यानी उत्तर प्रदेश कथक, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, भरतनाट्यम तमिलनाडु और मोहिनीअट्टम जो इस विकल्प में है वो केरल है। नेक्स्ट देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन। दस नंबर क्वेश्चन है, लेदर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर स्थित? स्टेटिक जीके का क्वेश्चन यूपी स्पेशल से है। लेदर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर स्थित है? तो स्थित है बंथरा उन्नाव में। कहाँ पे? बंथरा उन्नाव में। नेक्स्ट देखेंगे eleven number question. Eleven number question है हमारा प्रश्न ग्यारह, भारतीय चारागाह, चारागाह दोस्तों एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? स्टेटिक जेके यूपी स्पेशल का क्वेश्चन है दोस्तों। आप लोग जानते हैं कि उत्तर प्रदेश द्वारा कराई जाए जाने वाली वैकेंसी है, तो इसमें यूपी स्पेशल से भी अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसका आंसर होगा भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? झांसी में, यानी विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट देखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बारह दोस्तों सामान्य विज्ञान से क्वेश्चन है, भारत ने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया है क्योंकि? सामान्य विज्ञान रिलेटेड क्वेश्चन है दोस्तों, करंट अफेयर्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन है, भारत ने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया है क्योंकि? कोई एक विकल्प इनमें से सही है उसको आप बताने दोस्तों। इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाएंगे दोस्तों। ये आर ओ ए आर ओ की वैकेंसी है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन आपको नहीं मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं, ये नंबर है हमारा, यह गैर परमाणु शक्तियों के लिए भेदकारी है। ये नंबर हमारा विकल्प है। क्वेश्चन था, भारत ने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया, क्यों कर दिया ये बताना है हमें। ये नंबर यह गैर परमाणु शक्तियों के लिए भेदकारी है, गलत है। बी नंबर, यह हिंद महासागर को परमाणु मुक्त क्षेत्र बनाता है, बिल्कुल सही दोस्तों। थोड़ा सा आप कॉमन सेंस भी लगाएंगे तो समझ जाएंगे, वो बात को भी समझ जाएंगे। हिंद महासागर अपने दक्षिण में हम लोग जानते हैं, तो इसका आंसर आएगा दोस्तों, यह हिंद महासागर को परमाणु मुक्त क्षेत्र बनाता है, यही सही है दोस्तों। आप इसको पढ़िएगा, पुनः रिवीजन कीजिएगा दोस्तों। आपने न्यूज न्यूज़पेपर में भी सुना होगा कि भारत ने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया था क्योंकि हिंद महासागर को वहाँ परमाणु मुक्त क्षेत्र बना रहा था। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर बी, या हिंद महासागर को परमाणु मुक्त क्षेत्र बनाता है। आंसर हमारा निकल आया दोस्तों विकल्प नंबर बी, इसलिए और विकल्प को इसमें देखने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी हम पढ़ लेते हैं। या पाकिस्तान को परमाणु बम बनाने की अनुमति देता है, ये तो होगा नहीं, वैसे कॉमन सेंस से निकल जाएगा। और भारत को शांतिपूर्ण कार्यों के लिए परमाणु शक्ति के प्रयोग की अनुमति नहीं देता, ये भी गलत है।
तो हमारा आंसर है विकल्प नंबर सी, बी। भारत ने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया था क्योंकि यह हिंद महासागर को परमाणु मुक्त क्षेत्र बना रहा था। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अस्थायी बंदोबस्त आप लोग जाने गए कहाँ से है, ये भारतीय इतिहास से क्वेश्चन है। अस्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था किसके द्वारा, कि, कब किया गया था ये बताना है। अस्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था किस लिए, तो यह एक निश्चित तथा नियमित आय के लिए, एक निश्चित तथा नियमित आय के लिए अस्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था। नहीं देखेंगे question number fourteen, fourteen number question दोस्तों ये भी कूट का क्वेश्चन है। अब आप इसको थोड़ा एलिमिनेट करके क्वेश्चन को लगाने की कोशिश कीजिए। हमें, हमने आपको दोस्तों इसको बता, इन तरह के क्वेश्चनों को सॉल्व करने का तरीका एक अच्छा दोस्तों इजी आपको बता ही दिया है। तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं। ये नंबर है कर्नाटक संगीत शैली जिसके सामने दिया गया है मल्लिकार्जुन मंसूर। बी नंबर है शास्त्रीय गायन जिसके आगे दिया गया है M S Subbulakshmi. C number है पंडवानी शैली शैली जिसके अंदर तीजन बाई और डी नंबर गजल गायकी जिसके आगे है बेगम अख्तर। हमें बताना है कौन सा कोड सही है और उस तरह से अपने आंसर देने हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। चलिए इसको हम लोग मिलाने की कोशिश करते हैं। पूरा क्वेश्चन और विकल्प हमारे सामने है। तो ये नंबर है दोस्तों हमारा कर्नाटक संगीत शैली, कर्नाटक संगीत शैली। तो कर्नाटक संगीत शैली किससे संबंधित है? मल्लिकार्जुन मंसूर से, यानी ये तो हमारा सही है, मल्लिकार्जुन मंसूर से संबंधित है कर्नाटक संगीत। अब हम लोग विकल्प पे आएंगे, विकल्प को थोड़ा और दोस्तों सामने कर लें अपने। ये हमारा विकल्प अब बिल्कुल सामने है। तो ये का हमारा क्या बन रहा है, वन बन रहा है, यानी ये हमारा सही है। अब हम विकल्प में आएंगे तो हमारा डी छट गया और ये छट गया। इस तरह से आप एलिमिनेट तुरंत कीजिए, आपको ये कूट मिल गया, आप एलिमिनेट तुरंत कीजिए। हमारे बी और सी केवल दो विकल्प रहे हैं, यानी अब हमारे आंसर जाने की संभावना जहाँ 25% थी, चार विकल्प थे, अब 50% सही जाने की संभावना हो गई क्योंकि अब हमारे पास केवल दो विकल्प हैं, या तो इसका आंसर बी आएगा या सी आएगा। आगे बढ़ेंगे बी नंबर में, तो बी नंबर है शास्त्रीय गायन। शास्त्रीय गायन एम एस सुब्बालक्ष्मी, दो भी बिल्कुल मिला हुआ है। तो कर्नाटक संगीत शैली मल्लिकार्जुन मंसूर और शास्त्रीय गायन किस किससे संबंधित है? एम एस सुब्बालक्ष्मी से, यानी ये का वन था, बी का दो। तो बी का दो अब हम लोग मिलाने की कोशिश करेंगे। तो बी का दो हमारे दोनों विकल्प में है, बी में भी है, सी में ही में भी है, यानी अभी हमारा आंसर नहीं मिल रहा है। अभी हमारे उत्तर जाने की संभावना फिफ्टी परसेंट ही बनी हुई है। नहीं देखेंगे हम लोग तीन नंबर पंड, सी नंबर है पंडवानी शैली। अब पंडवानी शैली को मिलाने की कोशिश करेंगे, दो हम लोगों ने मिला ही लिया था। तो पंडवानी शैली भी दोस्तों तीजन बाई से संबंधित है। पंडवानी शैली तीजन बाई, यानी ये का वन हो रहा है, बी का टू हो रहा है, सी का थ्री हो रहा है। हमारे सारे विकल्प दोस्तों ये क्रम वाइज लगे ही हैं। तो पंडवानी शैली तीजन बाई यानी सी का थ्री। अब सी का थ्री हम लोग मिलाएंगे किसमें है, तो सी का थ्री हमें विकल्प नंबर बी में यहाँ पे मिल रहा है। इस तरह से दोस्तों अब हमारा आंसर निकल आया। ये का वन आ रहा है, बी का टू आ रहा है, सी का थ्री आ रहा है, एक ही विकल्प बचा है डी का फोर, तो वो तो अब आ ही जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हमारा आंसर निकल आया विकल्प नंबर बी, यानी कर्नाटक संगीत शैली मल्लिकार्जुन मंसूर सही है, शास्त्रीय गायन एम एस सुब्बालक्ष्मी ये भी सही है, पंडवानी शैली तीजन बाई भी सही है, और गजल गायकी बेगम अख्तर, यानी चारों दोस्तों हमारे लगे एक दो तीन चार, एक दो तीन चार हमारे विकल्प नंबर बी में आ रहा है। तो इस तरह से दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट देखेंगे fifteen number question. Fifteen number question है दोस्तों भारतीय अर्थव्यवस्था से। क्वेश्चन है मुद्रास्फीति कब होती है? मुद्रास्फीति कब होती है? तो मुद्रास्फीति कब होती है दोस्तों? जब समय के साथ कीमतों में सामान्य वृद्धि होती है। समय के साथ कीमतों में सामान्य वृद्धि होती है, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर ये। मुद्रास्फीति कब होती है? जब समय के साथ कीमतों में सामान्य वृद्धि होती है। आप लोगों ने भारतीय अर्थव्यवस्था में पढ़ा होगा दोस्तों इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति और मुद्रास्फीति अपस्फीति। तो यहाँ पे है मुद्रास्फीति कब होती है? समय के साथ कीमतों में जब सामान्य वृद्धि होती है तो उसे मुद्रास्फीति कहते हैं। आगे देखेंगे हम लोग question number fifteen, sixteen, sixteen number question दोस्तों हमारा सामने है। पूछा जा रहा है न्यूनतम मजदूरी के लिए निम्न में से कौन सा गलत है। हमें यहाँ पे दोस्तों ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, आप कोई भी क्वेश्चन हो क्वेश्चन को पूरा पढ़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि क्वेश्चन में दोस्तों हाईलाइट नहीं किया जाता है कि हमसे सही बताना है या गलत बताना है। हम अधूरे क्वेश्चन को को देखते हैं और अपना आंसर कर देते हैं जो कि गलत हो जाता है। तो दोस्तों आप क्वेश्चन को पूरा पढ़ने की कोशिश कीजिए कि लास्ट में पूछा किया जा रहा है सही या गलत। तो यहाँ पे गलत पूछा जा रहा है कि न्यूनतम मजदूरी के लिए निम्न में से कौन सा गलत है, हमें गलत बताना है। ये क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्सटीन है। तो ये नंबर है दोस्तों, ये एक न्यूनतम वेतन नियम सभी अकुशल श्रमिकों को लाभ पहुंचाएगा। ये एक न्यूनतम वेतन नियम सभी अकुशल श्रमिक को लाभ पहुंचाएगा। बी नंबर देखते हैं, एक न्यूनतम वेतन फर्म्स को अधिक वेतन का भुगतान करने के लिए मजबूर करके नुकसान पहुंचाता है। सी नंबर, एक न्यूनतम वेतन ग्राहकों को नुकसान पहुंचाता है क्योंकि इस नियम से आमतौर पर उत्पाद की कीमतें बढ़ती हैं। और डी नंबर है दोस्तों, एक न्यूनतम वेतन बेरोजगारी को बढ़ाता है। चार विकल्प हमारे साथ, थोड़ा कॉमन सेंस लगाइए दोस्तों आप। इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों आप पढ़ते चले आएंगे, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे तो ऐसे क्वेश्चन का आंसर आप लगा लेंगे। आप इतना ध्यान दीजिएगा, गलत बताने हैं। तो चलिए हम लोग अब देखते हैं। ये, ये नंबर, एक न्यूनतम वेतन नियम, ये जो न्यूनतम वेतन नियम है सभी अकुशल श्रमिक को लाभ पहुंचाएगा, गलत है, पहला ही गलत है दोस्तों। न्यूनतम वेतन कहाँ से अकुशल श्रमिक को लाभ पहुंचाएगा?
यानी हमारा आंसर दोस्तों अब बन ही गया है कि ये ही होना चाहिए, लेकिन हम तीनों विकल्प देखेंगे इससे सटीक कुछ और मिलता है कि नहीं। बी नंबर, एक न्यूनतम वेतन फर्म्स को अधिक वेतन का भुगतान करने के लिए मजबूर करके नुकसान पहुंचाता है। ये बिल्कुल सही है दोस्तों, ये सही है और हमें बताने गलत। एक न्यूनतम वेतन तो नुकसान पहुंचाया गया ही। सी नंबर, एक न्यूनतम वेतन ग्राहकों को नुकसान पहुंचाता है, सही है, क्योंकि इस नियम में आमतौर पर उत्पाद की कीमतें बढ़ती हैं, ये सही है। और डी नंबर, एक न्यूनतम वेतन बेरोजगारी को बढ़ाता है, बिल्कुल बढ़ाता है। यानी हमारा बी, सी और डी ये एक तरह के आंसर दे रहे हैं, सही आंसर कि न्यूनतम मजदूरी जो है ये काम करता है, लेकिन हमें बताना गलत है, तो हमारा आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे विकल्प नंबर ये। कौन सा होगा? विकल्प नंबर ये, क्योंकि हमें गलत बताना है। एक न्यूनतम वेतन नियम सभी अकुशल श्रमिक को लाभ नहीं पहुंचाएगा, हानि पहुंचाएगा, इसलिए हमारा आंसर दोस्तों विकल्प नंबर ये होगा, क्योंकि गलत यही एक स्टेटमेंट है, बाकी तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हो रहे हैं इस तरह, लेकिन हमें बताना था गलत। दोस्तों हम एक क्वेश्चन एक आंसर को बार बार पढ़ने पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, आपको बताने की, ताकि आप समझ सकें कि क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। बाकी अगले test series में लोगों दोस्तों हम लोग जब अभ्यासरत हो जाएंगे तो थोड़ा फास्ट करने की कोशिश करेंगे। चलिए सेवेंटी नंबर क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है हमारा सेवेंटीन नंबर, राष्ट्रीय आपातकाल भारत, दोस्तों ये भारतीय संविधान राज्य व्यवस्था का क्वेश्चन है। आपातकाल के बारे में पूछा जा रहा है, नेशनल इमरजेंसी किस अनुच्छेद के तहत लगाया जा सकता है। राष्ट्रीय आपात की बात हो रही है दोस्तों, आप लोग जानते हैं तीन तरह के आर्टिकल हैं, 352, 356 और 360, तीन तरह के आपातकाल होते हैं। तो यहाँ पे राष्ट्रीय आपातकाल पूछा जा रहा है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 में, तो ये लगेगा 352 के तहत। आप लोग पढ़ा होगा, पढ़ने आप लोगों ने पढ़ा होगा दोस्तों 350 के तहत नेशनल इमरजेंसी, 356 के आधार पर दोस्तों रा, राज्य में दोस्तों संविधान की विफलता पर या संविधान की विफलता पर, और 360 जो है वह दोस्तों वित्तीय आपात। क्या है? वित्तीय आपात। तो यहाँ राष्ट्रीय आपात पूछा जा रहा है जो 352, 356 होगा हमारा दोस्तों संविधान की असफलता दोस्तों सशस्त्र विद्रोह, और 360 होगा हमारा जो है दोस्तों वित्तीय आपात। तो यहाँ राष्ट्रीय आपात है 352। नेक्स्ट देखेंगे 18 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है स्वामी सहजानंद सरस्वती ने निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की थी? स्टेटिक जीके का क्वेश्चन है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की थी? तो ये चारों दोस्त, तीनों दोस्तों विकल्प महत्वपूर्ण हैं, इनके बारे में हम लोग थोड़ा जान लेंगे। सबसे पहले दिया गया आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 1875 ईस्वी में हुई थी, और ये की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में, कहाँ पे? बम्बई में। और यहाँ पूछा भी वही जा रहा है स्वामी दयानंद सरस्वती ने कौन सी की थी, तो आर्य समाज की। यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर ये, आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी बम्बई में 1875 ईस्वी में, जो कि हमारा आंसर है। अब दो इसे ब्रह्म समाज प्रार्थना समाज दिया गया है जो इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी जान लेते हैं। ब्रह्म समाज 1828 राजा राममोहन राय, कब? 1828 राजा राममोहन राय। प्रार्थना, प्रार्थना समाज कौन है? आत्मा रंग पांडुरंग।
नेक्स्ट देखेंगे हम लोग nineteen number question. Nineteen number question दोस्तों, ये भी एक हमें मिलाने ही है, इसमें हमें गलत बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में हमें गलत बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आप इस पर ध्यान दीजिएगा, ये हाईलाइट नहीं किया जाता है, सही या गलत क्या पूछा जा रहा है। नंबर ये, ये नंबर है Champaran Satyagraha Mahatma Gandhi, B number Bardoli Satyagraha Vallabh Bhai Patel, C number Kisan Satyagraha Swami Sahaja Sahajanand, D number व्यक्तिगत सत्याग्रह विनोबा भावे। ये चार दोस्तों आंदोलन है, इनसे संबंधित नेतृत्वकर्ताओं के नाम हमें बताने कौन सा हमारा इसमें कूट सुमेलित नहीं है। तो चलिए हम लोग इनको मिलाने की कोशिश करते हैं और इसमें अपना गलत क्या है वो निकालते हैं। ये नंबर चंपारण सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी से रिलेटेड है, बिल्कुल सही है। बी बारदोली सत्याग्रह, ये दोस्तों वल्लभ भाई पटेल से रिलेटेड है और यहीं से इनको सरदार की उपाधि मिलती है, हम लोग जानते हैं। सी नंबर किसान सत्याग्रह, किसान सत्याग्रह यह स्वामी सहजानंद का नहीं है दोस्तों, किसान सत्याग्रह ये स्वामी सहजानंद का नहीं है, ये है विनोबा भावे का। और नेक्स्ट है दोस्तों व्यक्तिगत सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत, एक मिनट दोस्तों, किसान सत्याग्रह ये स्वामी सहजानंद का नहीं है, ये हमारा आंसर है दोस्तों। हम इसको आंसर पहले ले लेते हैं, सुमेलित नहीं बताना है। तो चंपारण महात्मा गांधी का है ये, बल बारदोई सत्याग्रह वल्लभ भाई पटेल का है, जहाँ से इन्हें किस सरदार की उपाधि मिलती है। और व्यक्तिगत सत्याग्रह विनोबा भावे का है, व्यक्तिगत सत्याग्रह विनोबा भावे का है। किसान सत्याग्रह दोस्तों ये स्वामी सहजानंद का नहीं है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन और आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन, इसमें भी दोस्तों हमें सुमेलित ही करने हैं। क्वेश्चन का आप लोग लेवल देखिएगा, इस तरह के क्वेश्चन भी दोस्तों पूछे जाते हैं। हम लोग जानते हैं दोस्तों कि जीएस prelims आरओ आरओ का हमारा पूरा दारोमदार दोस्तों जीएस पर निर्भर करता है, जिसमें 140 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ आपको कम से कम दोस्तों एक 110 प्लस यानी 110 प्लस होना चाहिए प्री क्वालिफाई के लिए। आप लोग जानते हैं कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा होता है इन चीज़ों में और अच्छे खासे कंपटीटर दोस्तों इसमें फाइट करते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं ये नंबर दीनदयाल स्पर्श योजना, दीनदयाल स्पर्श योजना ये किससे रिलेटेड है? डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहन देने। बी नंबर है सौभाग्य योजना जो ग्रामीण शहरी क्षेत्रों में सभी घरों का विद्युतीकरण सुनिश्चित करने हेतु। सी नंबर है शादी शगुन योजना जो मुस्लिम लड़कियों की उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए इक्यावन हज़ार की राशि दी जाएगी। और डी नंबर प्रधानमंत्री वय वंदना योजना जो ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को जीवन बीमा सेवाएं देना। ये चार दोस्तों कोड दिए गए हैं, हमें नहीं बताना, ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। चलिए हम लोग इनको एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं, अपना आंसर निकालते हैं। नंबर यह है दीनदयाल स्पर्श योजना, डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहन देने हेतु, ये बिल्कुल सही है, ये सही है। दीनदयाल योजना जो है वो डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहन देने हेतु ही बनाई गई है। बी नंबर सौभाग्य योजना या ग्रामीण शहरी क्षेत्रों में सभी घरों का विद्युतीकरण सुनिश्चित करने हेतु बनाई गई योजना, ये भी बिल्कुल सही है। सी नंबर देते हैं शादी शगुन योजना। शादी शगुन योजना जो है मुस्लिम लड़कियों की उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए इक्यावन हज़ार की राशि दी जाएगी, ये भी बिल्कुल सही, यानी ये भी सी हमारा सही है, हमें बताने गलत है तो हमारा आंसर डी होगा। डी क्या है देख ले, देख लेते हैं। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, यह योजना ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों का जीवन यापन, ये गलत है दोस्तों। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना दोस्तों ये एक पेंशन योजना है जिसकी दोस्तों न्यूनतम पेंशन दे कितना होती है प्रतिमाह, एक हज़ार रुपये। तो प्रधानमंत्री वय वंदना योजना ये ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वालों के लिए नहीं बल्कि ये एक पेंशन योजना है। क्या है? ये एक पेंशन योजना है। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर डी। ये गलत है स्टेटमेंट दोस्तों, क्योंकि प्रधानमंत्री वय वंदना योजना एक पेंशन योजना है जिसके तहत न्यूनतम पेंशन प्रति माह एक हज़ार रुपये है। और बाकी ये बी और सी दीनदयाल स्पर्श योजना, सौभाग्य योजना और शादी शगुन योजना, ये तीनों योजनाएं दोस्तों सही हैं, ये इसी से रिलेटेड है। तो इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की पहले test series को दोस्तों हम लोगों ने देखा, क्वेश्चन को लेवल, क्वेश्चन के लेवल को देखा और दोस्तों इसको सॉल्व करने के आसानी पद्धति को भी देखा। तो दोस्तों इस तरह से आप test series को सॉल्व कीजिए और अपने लेवल को और मजबूत कीजिए। वह अपना दोस्तों इसमें अनुभव बढ़ाइए कि कम से कम समय में आप 140 क्वेश्चन दो घंटे में कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले test series के साथ। Thanks for watching.